तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास Reactjs की लेक्चर सीरीज चल रही है, तो आज हम updating Phase का पार्ट नंबर टू कवर करने जा रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि भाई react lifecycle के अंदर तीन फेजेस होते हैं, एक माउंटिंग, updating और तीसरा अनमाउंटिंग। तो माउंटिंग हमने अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर कवर किया था, ठीक है। तो ये जो आज का लेक्चर है updating phase in react lifecycle, इसका पार्ट वन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है, जो पार्ट नंबर 23 में था। लेकिन आज मैं अपने updating Phase को कंप्लीट करूंगा इस वीडियो के अंदर। तो ये हमारा updating Phase का पार्ट नंबर टू होगा, सही है। और पार्ट नंबर ये जो टू है updating Phase का, वो आपको कौन से पार्ट में मिलेगा, पार्ट नंबर 24 में। तो मैं हूं आपका सर मोहम्मद आदिल और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, updating Phase के बारे में मैंने आपको बताया था कि updating Phase कब अकर होता है, जब भी आपका कंपोनेंट अपडेट किया जाता है। मतलब जब भी आपके कंपोनेंट की स्टेट या प्रॉप्स अपडेट होते हैं तो updating Phase अकर होता है। और जब updating Phase अकर होता है तो उसके अंदर पांच मेथड्स हैं जो कि इसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होते हैं, ठीक है। पहला ये है get derived state from props, दूसरा है should component update, फिर है रेंडर, फिर है गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट और फिर लास्ट है कंपोनेंट did update. तो भाई देखो, updating Phase का जो हमने पहला पार्ट कवर किया था अपने प्रीवियस लेक्चर में, उसके अंदर मैंने आपको एक मेथड के बारे में बताया था और वो कौन सा था, ये पहला वाला get derived state from props, ठीक है। मतलब मैंने आपको इसकी एक एक्चुअल एग्जांपल बताई थी जो कि हमारी react एप्लीकेशंस के अंदर यूज हो सकती है, ठीक है। तो अगर किसी ने हमारा updating Phase का पार्ट नहीं देखा पहला वाला, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले वो वाला पार्ट देख लो। क्यों? क्योंकि उसके अंदर ही जो get derived state from props है ना, इसको हमने डिटेल में कवर किया था, ठीक है। तो आज इस लेक्चर के अंदर हम बाकी के जो मेथड्स है ना, सेकंड वाला, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, इनको हम कवर करेंगे। और एक बात याद रखना, जब भी updating Phase अकर होता है, मतलब जब भी आप अपना कंपोनेंट अपडेट करते हो, तो ये पांच मेथड्स एग्जीक्यूट होते हैं और ये इसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होते हैं जो आपको नजर आ रहा है वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब इनका ऑर्डर आगे पीछे नहीं हो सकता, ठीक है। अच्छा, फिर मैंने आपको एक और बात बताई थी, ये जो पांच मेथड्स हैं इनमें से तीन ऐसे मेथड हैं जो कि बहुत रेयर केसेस के अंदर यूज किए जाते हैं, मतलब जो कि बहुत कम यूज होते हैं, और दो मेथड्स ऐसे हैं जो ज्यादा यूज किए जाते हैं। तो पहले मैं आपको बताता हूँ रेयरली यूज मेथड्स कौन से हैं। ये जो पहला वाला है ना, ये भी रेयरली यूज मेथड है, मतलब बहुत कम यूज होता है। इसी तरह शुड कंपोनेंट अपडेट, ये भी बहुत कम यूज होता है। और फिर आपके पास देखो थर्ड मेथड है ये वाला गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट, ये भी बहुत रेयर केसेस के अंदर यूज होता है। और मोस्टली यूज होने वाले कौन से मेथड है, एक ये रेंडर है और लास्ट में ये जो है आपके पास कंपोनेंट did update. तो देखो ये जो पहला मेथड है इसको तो हमने कवर कर लिया था, ठीक है, तो इसको हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस नहीं करेंगे वरना जो हमारी वीडियो है वो लेंथी हो जाएगी। लेकिन मैं इसके पॉइंट्स आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखो, ये पहला पॉइंट है, ठीक है, ये दूसरा पॉइंट है, ये तीसरा पॉइंट है, ये चौथा पॉइंट है। ये सारे पॉइंट्स हम अपने प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर डिस्कस कर चुके हैं और इन पॉइंट्स का क्या मतलब है वो भी मैं बिल्कुल इजी तरीके से समझा चुका हूँ विद प्रैक्टिकल, ठीक है। फिर सेकंड जो स्लाइड थी उसके अंदर भी इसी मेथड के हवाले से कुछ पॉइंट्स हैं, जिस तरह ये वाला एक पॉइंट है, ठीक है, और फिर नेक्स्ट पॉइंट है। अच्छा, इसके अंदर मैं लास्ट पॉइंट आपको बताता हूँ, ठीक है, जो कि मैंने वहां पे आपको नहीं बताया था। लास्ट पॉइंट है ये, देखो क्या कह रहा है, ये जो मेथड है get derived state from props, this method is called every time a component is re rendered. मतलब देखो जब जब आप कंपोनेंट को अपडेट करोगे ना, तब तब आपके पास ये वाला मेथड चलता है। मतलब ये वाला मेथड हमेशा कॉल होता है जब भी आपका कंपोनेंट री रेंडर किया जाता है। और आपको पता है री रेंडर करने के अंदर भी रेंडर वाला मेथड चलता है, तो इसका मतलब रेंडर वाला मेथड भी चलता है और ये वाला मेथड भी आपके पास हमेशा चलता है। कब? जब भी आपका कंपोनेंट अपडेट होगा या री रेंडर होगा। अच्छा, फिर इसका सिंटैक्स भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। सिंटैक्स में क्या था कि ये वाला जो मेथड है ये स्टैटिक मेथड है और ये दो पैरामीटर्स एक्सेप्ट करता है, प्रॉप्स और स्टेट। तो भाई देखो, अब जो मैं आपको मेथड बताने वाला हूँ वो है हमारे पास सेकंड मेथड, जो कि get derived state from props के बाद एग्जीक्यूट होता है, जिसका क्या नाम है, शुड कंपोनेंट अपडेट। अब एक चीज नोटिस करो यहाँ पे, देखो शुड कंपोनेंट अपडेट नाम से ही जाहिर है कि भाई इसका मतलब क्या है कि क्या कंपोनेंट को अपडेट होना चाहिए। और देखो ये नाम से ही जाहिर है कि ये बूलियन वैल्यू रिटर्न करेगा, मतलब या तो ट्रू रिटर्न करेगा या फॉल्स रिटर्न करेगा। एक बात बताता जाऊं कि ये method by default true return करता है, इसलिए जब भी आप अपडेट करते हो, updating Phase के अंदर आते हो, तो क्या होता है, आपका कंपोनेंट री रेंडर होता है। लेकिन अगर आप इस मेथड को यूज करके इस मेथड के अंदर रिटर्न फॉल्स करवा देते हो तो आपका कंपोनेंट री रेंडर नहीं होता, क्योंकि इस मेथड का काम ही यही है कि कंफर्म करना कि शुड कंपोनेंट अपडेट, क्या कंपोनेंट अपडेट होना चाहिए। अगर होना चाहिए, जो कि बाय डिफॉल्ट बिहेवियर होता है, तो उस केस में ट्रू पास होता है। लेकिन अगर आप फॉर सम रीजन आप चाह रहे हो कि भाई कि कंपोनेंट आपका री रेंडर ना हो, मतलब दोबारा से अपडेट ना हो, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, इस मेथड के अंदर फॉल्स रिटर्न कर सकते हो। तो इसके पॉइंट देख लो, देखो क्या कह रहा है, use should component update to let React know if a component's output is not affected by the current change in state or props। मतलब भाई देखो यहाँ पे क्या बता रहा है कि आप इस मेथड को यूज करके react को बताते हो कि भाई हमें अपने कंपोनेंट का आउटपुट चेंज नहीं करना, भले हमने स्टेट या प्रॉप्स तो अपडेट कर दिए हैं, लेकिन हमें अपने कंपोनेंट का जो आउटपुट रेंडर होता है उससे अपडेट नहीं करना। तो उस केस में हम इस मेथड के अंदर क्या रिटर्न करवा सकते हैं, फॉल्स। तो जब भी इस मेथड के अंदर हम फॉल्स रिटर्न करवाएंगे तो क्या होगा, हमारी स्टेट और प्रॉप्स अपडेट तो हो जाएगी, लेकिन जो हमारे कंपोनेंट का आउटपुट होता है वो चेंज नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक रिजल्ट डिस्प्ले करवाया हुआ है आदिल, और मैं कहता हूं कि भाई जैसे ही मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो वो आदिल से कुमार हो जाए। लेकिन अगर मैंने इस मेथड के अंदर फॉल्स रिटर्न करवाया हुआ है तो क्या होगा, स्टेट के अंदर आदिल से कुमार तो हो जाएगा, लेकिन कुमार हमें हमारे कंपोनेंट के आउटपुट में मतलब ब्राउजर में शो नहीं होगा। तो यह भी मैं आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाता हूं तो और अच्छे से क्लियर होगा। फिर यहाँ पे देखो, it means should react re render और नॉट, मतलब यहाँ पे ये जो मेथड है वो मेक श्योर करता है कि react हमारे कंपोनेंट को री रेंडर करे या ना करे। क्योंकि भाई देखो, मैंने आपको क्या बताया था कि डिफॉल्ट बिहेवियर क्या होता है कि जब भी आप अपना कंपोनेंट अपडेट करते हो तो लाजमी री रेंडर होता है, लेकिन फॉर सम रीजन अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए जहां पे हमें री रेंडर नहीं करना, तो उस केस में इस मेथड को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, रिटर्न फॉल्स करवा सकते हैं। फिर देखो third point, should component update is called before render method. ठीक है, मतलब आपको याद होना चाहिए कि इसका ऑर्डर क्या है। ये जो शुड कंपोनेंट अपडेट है ये कब चलता है, रेंडर मेथड से पहले चलता है और get derived state from props के बाद एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, तो आपने ये याद रखना है। फिर देखो next point, this method return true by default. देखो वही बात कर रहा है कि बाय डिफॉल्ट ये क्या रिटर्न करता है, ट्रू रिटर्न करता है। मतलब अगर आप इस मेथड को यूज नहीं करते ना तो डिफॉल्ट बिहेवियर क्या होगा कि ये मेथड ट्रू रिटर्न करेगा। मतलब अगर आप अपने मेथड को नहीं लिखोगे तो बाय डिफॉल्ट ये मेथड क्या करेगा, ट्रू रिटर्न करेगा और आपका कंपोनेंट री रेंडर हो जाएगा। फिर आ जाओ, अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, render method will not be called if should component update return false। भाई देखो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, मतलब इंटरव्यू के अंदर पूछे जाने वाला सवाल क्या कह रहा है कि रेंडर मेथड एग्जीक्यूट नहीं होगा, कॉल नहीं होगा कब, जब आपका should component update false return करता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपने याद रखना है। इसको प्रैक्टिकल करके भी अभी दिखाता हूँ। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, we can not use HTTP request, मतलब API calls in this method and also we can not call the set state method. मतलब देखो इस पॉइंट में बता रहा है कि इस मेथड के अंदर हम कौन कौन से काम नहीं कर सकते। मतलब हम HTTP request वाले काम नहीं कर सकते, मतलब API call वाला काम नहीं कर सकते कि किसी API के थ्रू अगर डेटा फेच करना है तो वो काम हम यहाँ पे नहीं करेंगे। वो काम कहाँ पे करेंगे मैं अभी आपको बताता हूँ। और फिर दूसरा काम से मना कर रहा है, क्या कह रहा है कि भाई आपने सेट स्टेट का मेथड इसके अंदर यूज नहीं करना। इस पॉइंट का मतलब कि भाई आपने इस मेथड के अंदर अपनी स्टेट को अपडेट नहीं करना। स्टेट को अगर आपने अपडेट करना है तो इससे पहले वाला मेथड था get derived state from props. ठीक है, तो एक ये पॉइंट याद रखना है। फिर आगे आ जाओ, this is rarely use method according to React documentation. देखो वही बात जो अभी मैंने आपको बताई थी कि ये मेथड बहुत ज्यादा रेयर केसेस में यूज होता है, मतलब बहुत ज्यादा कम यूज होता है अकॉर्डिंग टू react डॉक्यूमेंटेशन। मतलब react भी ये बता रहा है अपने डेवलपर्स को कि भाई ये बहुत कम यूज होता है, लेकिन यूज तो हो सकता है, तो इसलिए इसकी वर्किंग आपको पता होनी चाहिए। अब आगे आ जाओ, अब मैं आपको इसका सिंटेक्स बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या है, शुड कंपोनेंट अपडेट आपके मेथड का नाम, और फिर इसके अंदर दो पैरामीटर्स हैं, नेक्स्ट प्रॉप्स और नेक्स्ट स्टेट। इसका मतलब अगर आप प्रॉप्स और स्टेट अपडेट करते हो तो वो जो अपडेटेड प्रॉप्स और स्टेट है वो इन पैरामीटर्स के अंदर आके स्टोर होंगे। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। अब मैं इसका थोड़ा प्रैक्टिकल आपको कराता हूं। मैं आता हूं अपने विजुअल स्टूडियो में।
तो विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर मैं आ चुका हूँ और मैंने अपना माइक भी ऑन कर लिया है। अब देखो अक्सर प्रोग्रामिंग में ऐसा होता है, मैं माइक लगा के बैठा हुआ था लेकिन उसे ऑन करना भूल गया, इसलिए थोड़ा सा आपको डिफरेंस फील हो रहा होगा। खैर आगे चलते हैं। तो देखो यहाँ मैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर आ गया हूँ और अब मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पे एक फ्रेश कंपोनेंट बनाता हूँ, ठीक है। मैं एक बिल्कुल फ्रेश कंपोनेंट बनाता हूँ। यहाँ पे अपने एसआरसी के फोल्डर के अंदर आते हैं, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, न्यू फाइल लेता हूँ और मैं इसका नाम रख देता हूँ फॉर एग्जाम्पल पर्सन, ठीक है। इसका नाम क्या रख रहा हूँ हमने कंपोनेंट का, पर्सन डॉट जी एस मैंने इसका नाम रखा और ये क्लास कंपोनेंट होगा तो आर सी सी लिखकर मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ, ठीक है। देखो ये आ गया। तो देखो सबसे पहले इस कंपोनेंट को मैं अपनी इंडेक्स फाइल के अंदर यहाँ पे कॉल कर लेता हूँ, ठीक है, पर्सन, सही है। पर्सन लिख के यहाँ पे मैं इसको सेव करता हूँ और इस पर्सन को मुझे यहाँ पे इंपोर्ट भी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस वाली फाइल को यहाँ से कॉपी करता हूँ, नीचे आके पेस्ट करते हैं और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ पर्सन, ठीक है, पर्सन वाली फाइल है और इसके एलियस का मैं नाम यहाँ पे दे देता हूँ पर्सन, ठीक है, ठीक है, पर्सन दे दिया और इसको मैंने यहाँ पे देखो नीचे यहाँ पे कॉल कर लिया, सही है, सही। तो देखो अब आते हैं पर्सन डॉट जी एस के अंदर। तो देखो यहाँ पे अब मैं सबसे पहले कुछ काम करता हूँ, ठीक है, वो काम करूँगा जो हम प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर देख चुके हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं एक कंस्ट्रक्टर बनाता हूँ, तो उसके लिए शॉर्टकट मैंने आपको बताया था आर कॉन्स्ट, ठीक है, आर कॉन्स्ट लिख के आप एंटर करो। देखो कंस्ट्रक्टर आ गया और इसके अंदर एक स्टेट आपको नजर आ रही होगी, इसके अंदर मैं एक स्टेट बना लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कहता हूँ नेम, ठीक है, नेम के अंदर मैं यहाँ पे स्टोर कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल आदिल। क्या स्टोर कर दिया मैंने, आदिल। और जब ये कंस्ट्रक्टर चलेगा तो इसको ट्रैक करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए मैं यहाँ पे सी एल जी लिख के एंटर करता हूँ, ठीक है, मतलब कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर मैं मैसेज पास करवा देता हूँ यहाँ पे कंस्ट्रक्टर कॉल्ड, ठीक है, जिससे हमें पता चलेगा कि कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ है। और अब ये जो स्टेट है, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे जाके प्रिंट करवाता हूँ, ठीक है, अपने डिव के अंदर, रेंडर के अंदर एस वन लिखते हैं यहाँ पे आके, ठीक है, और इसके अंदर मैं एक्सप्रेशन ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे कहता हूँ दिस डॉट स्टेट, और इसके अंदर मैंने क्या स्टोर किया था, नेम की प्रॉपर्टी, उसको मैं यहाँ पे आके एक्सेस कर रहा हूँ, सही है, ठीक है। तो अगर मैं अभी अपना प्रोग्राम आपको रन करके दिखाऊँ, ब्राउजर पे आते हैं, यहाँ पे देखो आपको क्या नजर आ रहा है, आदिल नजर आ रहा है, ठीक है, और ये कहाँ से आ रहा है, ये स्टेट से आ रहा है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो ये जो इंडेक्स डॉट जी एस है, ठीक है, यहाँ पे मैं पर्सन को कॉल कर रहा हूँ ना। अब पर्सन कंपोनेंट को कॉल करते वक्त मैं यहाँ पे कुछ इसको प्रॉप्स पास करता हूँ। तो प्रॉप्स के अंदर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्या देता हूँ, सिटी, ठीक है, वहाँ पे मैंने नेम पास किया, यहाँ से मैं सिटी पास कर रहा हूँ और सिटी में मैं अपनी सिटी दे देता हूँ फॉर एग्जाम्पल हैदराबाद, ठीक है, सिटी मैंने यहाँ पे पास कर दी, ठीक है। तो सिटी आपके प्रॉप्स के अंदर यहाँ पे आके स्टोर हो गए। तो इस प्रॉप्स को मैं यहाँ पे एक्सेस करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे एक्सेस करता हूँ और यहाँ पे आके मैं इसको कहता हूँ दिस डॉट प्रॉप्स, और इसके अंदर मैंने क्या स्टोर किया था, सिटी, ठीक है। तो इसको सेव करते हैं और अगर ब्राउज़र पे आऊँ तो यहाँ पे देखो आपको आदिल नज़र आ रहा है और हैदराबाद नज़र आ रहा है, ठीक है। तो देखो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पे एक बटन बनाता हूँ और मैं कहता हूँ जैसे ही मैं उस बटन पे क्लिक करूँगा ना तो ये जो नाम आपको नज़र आ रहा है ना आदिल, ये आदिल से क्या हो जाए, फॉर एग्जाम्पल कुमार हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखो मैं एक बटन बनाता हूँ यहाँ पे, ठीक है, एक हम बटन बनाते हैं, ठीक है, बटन लिख के मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और इसका मैं नाम लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल चेंज स्टेट, ठीक है। इस बटन के अंदर क्या लिखा होगा, चेंज स्टेट, और इसके अंदर मैं ऑन क्लिक का यहाँ पे इवेंट कॉल करता हूँ और इसके अंदर मैं कहता हूँ कि भाई मैं एक अभी मेथड बनाऊँगा, ठीक है, जिसका नाम होगा चेंज स्टेट, चेंज स्टेट, और इसको हम कैमल केसिंग में रखते हैं, ठीक है, चेंज स्टेट। तो यहाँ पे देखो मैं कह रहा हूँ जैसे इस बटन पे क्लिक करूँगा तो ये वाला इवेंट हैंडलर आपके पास एग्जीक्यूट होगा, लेकिन अभी ये इवेंट हैंडलर मैंने बनाया नहीं है। तो देखो रेंडर से पहले यहाँ पे आते हैं, इसका मैं नाम यहाँ से कॉपी करता हूँ, ठीक है, और नाम कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ। और देखो यहाँ पे जो मैं मेथड बनाऊंगा वो एरो मेथड होगा, मतलब एरो फंक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इज इक्वल, इज इक्वल के बाद पेरेंथीसिस और फिर यहाँ पे ये एरो आ गया और फिर ये आ गई इसकी बॉडी। तो अब मैं कह रहा हूँ कि भाई जैसे ही मैं बटन पे क्लिक करूंगा तो स्टेट चेंज हो जाए। स्टेट के अंदर यहाँ पे देखो अभी क्या स्टोर है, आदिल। मैं कहता हूँ आदिल से कुमार हो जाए। तो यहाँ पे मैं क्या कहता हूँ, देखो दिस डॉट, यहाँ पे मेथड यूज करूंगा सेट स्टेट। आपको पता है जब भी स्टेट अपडेट करते हैं तो हम यहाँ पे सेट स्टेट का मेथड यूज करते हैं। तो देखो पेरेंथीसिस और फिर इसके अंदर मैं यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट पास करूंगा और यहाँ पे जो हमारी प्रॉपर्टी है नेम, उसके अंदर मैं यहाँ पे स्टोर कर देता हूँ अब कुमार, सही है। तो देखो क्या होगा, जैसे ही मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये वाला इवेंट हैंडलर चलेगा और हमारी स्टेट को अपडेट कर देगा और आदिल की जगह क्या रेंडर करवा देगा हमें, कुमार, ठीक है। तो देखो इसको सेव करता हूँ, इसकी वर्किंग मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो नजर आ रहा है आपको चेंज स्टेट। और अगर मैं कंसोल ओपन करके दिखाऊं, देखो मैं यहाँ पे जाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, इंस्पेक्ट पे जाते हैं और कंसोल में अपना यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। देखो ये अभी मैंने तीन चार दफ़ा सेव किया था ना, इसलिए ये चार दफ़ा कंस्ट्रक्टर चल रहा है। मैं एक दफ़ा इसको क्लियर कर देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ अपना कंसोल। तो देखो एक दफ़ा कंस्ट्रक्टर चल रहा है, ठीक है। इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं और यहाँ पे देखो अभी क्या नज़र आ रहा है आपको, आदिल। स्टेट में क्या नज़र आ रहा है, आदिल। अब जैसे ही मैं चेंज स्टेट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो क्या हो गया, आपके पास कुमार हो गया, सही है। और मैं एक काम करता हूँ, ये जो हमारे पास इवेंट हैंडलर था ना, इसके अंदर भी मैं कंसोल डॉट लॉग करवाता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ बटन क्लिक्ड, ठीक है, बटन क्लिक यहाँ पे पास करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखो रेंडर है ना, रेंडर के लिए भी मैं यहाँ पे एक कंसोल डॉट लॉग लिख लेता हूँ, ठीक है। और इसको मैं कह देता हूँ रेंडर कॉल्ड, ठीक है, जिससे हमें पता चले कि भाई कौन सा मेथड कहाँ पे कॉल हो रहा है, सही। तो इसको सेव करते हैं, एक दफ़ा अपना यहाँ पे ये जो कंसोल है उसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो अभी देखो क्या हुआ, कंस्ट्रक्टर चला और रेंडर कॉल हुआ, मतलब अभी ये समझ लो माउंटिंग फेज चल रहा है, ठीक है। अभी updating वाला काम नहीं किया क्योंकि मैंने अभी बटन पे क्लिक नहीं किया और अपनी स्टेट अपडेट नहीं की। तो देखो कंस्ट्रक्टर और फिर रेंडर, सही। कंस्ट्रक्टर में हमारी स्टेट सेट हुई और रेंडर ने क्या किया, उसको यहाँ पे डिस्प्ले करवा दिया। अब देखो मैं चेंज स्टेट पे क्लिक करता हूँ तो ये देखो जैसे ही चेंज स्टेट पे क्लिक किया, देखो आदिल से कुमार हो गया। और अब नीचे देखो हमारे पास क्या हुआ, बटन पे क्लिक हुआ तो बटन क्लिक का मैसेज है, और उसके बाद देखो रेंडर कॉल्ड, तो जब रेंडर दोबारा हुआ मतलब री रेंडर हुआ तो उसने डेटा आदिल से क्या कर दिया, कुमार, सही है।
ठीक है, देखो अब मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, अब मैं आता हूँ, अब जो हमारे पास अपडेट करते वक्त सबसे पहला मेथड होता है जिसका क्या नाम होता है, get derived state from props, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ get derived, get derived state from props. मतलब मैं सारे मेथड अब यहाँ पे इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा एक साथ, ताकि आपको उसका ऑर्डर समझ में आए, क्योंकि देखो इस मेथड को डिटेल में तो मैं समझा चुका हूँ लास्ट लेक्चर में, इसलिए मैं इस मेथड को जस्ट लिख रहा हूँ, इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला पैरामीटर आता है इसमें प्रॉप्स और उसके बाद दूसरा पैरामीटर आता है स्टेट, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करवा लेता हूँ और इसको भी हम ट्रैक कर लेते हैं कि भाई ये वाला मेथड क्या हुआ है, कॉल हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आके मैं इसको लिख देता हूँ this method called, और उसके बाद यहाँ पे देखो अब सी एल जी लिख के मैं सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने प्रॉप्स को गेट कर लेता हूँ और यहाँ पे आके मैं क्या कर लेता हूँ, अपनी स्टेट को भी गेट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये मेथड अभी हमें कोई अपडेटेड स्टेट रिटर्न नहीं करेगा, तो इसलिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पे मैं इसको नल रिटर्न करवा देता हूँ, ठीक है, रिटर्न नल, ठीक है। शिफ्ट अल्ट एफ करके इसको ब्यूटीफाई कर देते हैं, ठीक है। नल क्यों पास कर रहा हूँ, क्योंकि भाई देखो ये मेथड क्यों यूज होता है, जब हम प्रॉप्स की मदद से स्टेट को अपडेट करवाते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं स्टेट अपडेट का काम नहीं कर रहा, मैं डायरेक्ट स्टेट और प्रॉप्स वगैरह को कंसोल में डिस्प्ले करवा रहा हूँ, ठीक है, सही है। तो इसको सेव करता हूँ, इसको भी मैं आपको रिजल्ट इसका दिखा देता हूँ ब्राउजर में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आके मैं इसको एक दफ़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि कंसोल हमारा क्लियर हो जाए। तो देखो अभी ये माउंटिंग फेज है, तो भाई आपको पता है ना कि कंस्ट्रक्टर माउंटिंग फेज का पहला मेथड होता है, दूसरा होता है आपके पास ये get derived state from props, मतलब ये एक ऐसा मेथड है जो माउंटिंग में भी चलता है, जो updating में भी चलता है। तो यहाँ पे देखो इस मेथड के अंदर मैंने प्रॉप्स पास करवाया हुआ था और स्टेट पास करवाया हुआ था। तो देखो प्रॉप्स में क्या शो रहा है हैदराबाद, और नेम में क्या शो रहा है आदिल, और उसके बाद देखो रेंडर कॉल का मेथड चल रहा है। अब मैं करता हूँ चेंज स्टेट बटन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। तो देखो मैं इसको थोड़ा ऊपर ले आता हूँ, अब इस बटन पे क्लिक करता हूँ, तो जैसे ही बटन पे क्लिक करूंगा अब रिजल्ट देखो, देखो बटन पे क्लिक हुआ क्योंकि रेंडर के अंदर बटन था, देखो बटन पे क्लिक हुआ तो वो इवेंट हैंडलर चल रहा है। फिर उसके बाद get derived state from props चला और उसके अंदर देखो सिटी हैदराबाद ही है, लेकिन स्टेट मैंने अपडेट कर दी थी, स्टेट अपडेट हुई, आदिल से क्या हो गया कुमार, और उसके बाद देखो रेंडर वाला मेथड कॉल हो गया, सही है। तो आपको समझ में आ रहा होगा इसकी वर्किंग। अब आते हैं हम जो सेकंड मेथड है उसकी बात करते हैं, जो कि कौन सा था, ये वाला शुड कंपोनेंट अपडेट। तो देखो इसके जो मैंने पॉइंट्स आपको बताए थे अब उसी का मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, शुड कंपोनेंट अपडेट आ गया, ठीक है, और यहाँ पे इसकी बॉडी आ गई और इसके अंदर पैरामीटर्स कौन कौन से थे, नेक्स्ट प्रॉप्स और नेक्स्ट स्टेट। नेक्स्ट प्रॉप्स और नेक्स्ट स्टेट का मतलब जो मैं अपडेट कर चुका हूं, मतलब यहाँ पे मैं आदिल से कुमार कर चुका हूं ना, तो नेक्स्ट स्टेट के अंदर हमें क्या प्रिंट होगा, कुमार प्रिंट होगा, तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ, तो देखो इसके अंदर भी मैं सबसे पहले कंसोल डॉट लॉग करवा के इसको मैं ट्रैक कर लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ कि भाई ये वाला मेथड क्या हुआ है, कॉल हुआ है, सही है, कॉल्ड। और उसके बाद इसके अंदर दो पैरामीटर बनाने हैं ना मुझे, कौन कौन से, सबसे पहला बनाना है नेक्स्ट प्रॉप्स और दूसरा पैरामीटर बनाना है मुझे यहाँ पे नेक्स्ट स्टेट, ठीक है। तो इन दोनों मेथड्स को भी मैं यहाँ पे क्या करवा लेता हूँ, कंसोल डॉट लॉग करवा लेता हूँ इन दोनों पैरामीटर्स को, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, नेक्स्ट प्रॉप्स है, ठीक है, और फिर यहाँ पे इसी को मैं कॉपी करता हूँ, नीचे आके पेस्ट करता हूँ, और यहाँ पे आके फिर क्या है हमारे पास नेक्स्ट स्टेट, ठीक है। और देखो मैंने क्या बताया था कि ये वाला मेथड आपके पास या तो ट्रू रिटर्न करेगा या फॉल्स रिटर्न करेगा, लेकिन मैंने क्या बताया था ये मेथड बाय डिफॉल्ट क्या रिटर्न करता है, ट्रू। लेकिन देखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये मेथड बाय डिफॉल्ट ट्रू तब रिटर्न करेगा जब आप इसको नहीं लिखोगे, सही है। लेकिन अगर आप इसको लिख देते हो ना, मतलब इस मेथड को अगर आप राइट कर देते हो, तब आपको लाजमी बताना पड़ेगा कि रिटर्न ट्रू या फॉल्स। भाई देखो अगर मैं अभी इसको सेव करूँ ना और इसका रिजल्ट आपको दिखाऊं, ठीक है, मैं एक दफ़ा इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, देखो रिफ्रेश हो गया। और अब मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, तो जैसे ही बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो पहले एरर पढ़ लो, ये देखो क्या एरर कह रहा है, should component update method return undefined instead of a boolean value, make sure to return true और फॉल्स। मतलब देखो आप जब भी ये वाला मेथड यूज करोगे ना तो आपको मेक श्योर करना है कि आपको लाजमी या तो ट्रू रिटर्न करवाना है या फॉल्स, क्योंकि मैंने क्या बताया ये मेथड ट्रू कब रिटर्न करता है, जब आप इसको लिखोगे ही नहीं। लेकिन अगर आपने इसको लिख दिया तब आपने इसको लाजमी यहाँ पे देखो बताना पड़ेगा कि ट्रू या फॉल्स। फॉर एग्जाम्पल मैं अभी इसको करता हूँ रिटर्न ट्रू, ठीक है, ताकि इसकी वर्किंग आपको समझाऊं, ठीक है। तो देखो इसको सेव करते हैं। अच्छा एक चीज नोटिस करो, यहाँ पे देखो मैं एंड में सेमी कोलन लगा रहा हूँ। भाई देखो अगर मैं सेमी कोलन नहीं लगाता ना तब भी मुझे कोई एरर नहीं देगा। React के अंदर ये अच्छी चीज़ है, लेकिन अक्सर प्रोग्रामर्स को आदत होती है टर्मिनेट करने की, तो इसलिए यहाँ पे आप टर्मिनेट कर दो तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो देखो इसको सेव करता हूँ, अब इसका रिजल्ट मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो सबसे पहले मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है, कंसोल को क्लियर कर देते हैं। तो देखो अब ये माउंटिंग वाला फेज चल रहा है। अब देखो चेंज स्टेट के ऊपर क्लिक करता हूँ, तो अब यहाँ पे देखो, देखो बटन पे क्लिक हुआ, आपने यहाँ से देखना है, बटन पे क्लिक हुआ, उसके बाद गेट डिराइव स्टेट चला। तो देखो सिटी तो वही है क्योंकि मैंने प्रॉप्स को चेंज नहीं किया, मैंने स्टेट को चेंज किया। क्या हो गया, आदिल से कुमार हो गया। और अब यहाँ पे देखो शुड कंपोनेंट अपडेट चला, और यहाँ पे देखो स्टेट क्या अपडेटेड है, कुमार, क्योंकि ये नेक्स्ट स्टेट है और नेक्स्ट का मतलब जो अपडेट हो चुकी है वो वाली, उसकी बात कर रहा है। और फिर उसके बाद क्या हुआ, रेंडर कॉल हुआ। लेकिन अभी आप नोटिस करो, मैंने इस मेथड के अंदर शुड कंपोनेंट अपडेट के अंदर मैंने रिटर्न टू करवाया था ना, इसलिए देखो रेंडर चल रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे रिटर्न फॉल्स करवा दूं तो ये रेंडर मेथड नहीं चलेगा, और ये जो वैल्यू अपडेटेड वैल्यू आपको शो हो रही है ना कुमार, ये भी शो नहीं होगी, क्योंकि ये जो अपडेटेड वैल्यू है ये री रेंडर होने पे आपको मिल रही है। लेकिन अगर रेंडर चलेगा ही नहीं दोबारा तो कुमार भी शो नहीं होगा। तो इसका भी मैं आपको डेमो दे देता हूँ। यहाँ पे देखो, देखो अभी क्या है, रिटर्न ट्रू, मैं यहाँ पे इसको क्या कर देता हूँ, रिटर्न फॉल्स, ठीक है, रिटर्न फॉल्स करता हूँ, इसको सेव करते हैं, अपने ब्राउजर को यहाँ पे आके मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। देखो कंसोल क्लियर हो गया और ये माउंटिंग चल रहा है। और अब देखो मैं बटन पे क्लिक करता हूँ, ये देखो जैसे ही बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखो बटन पे क्लिक हुआ मतलब इवेंट हैंडलर चला। तो यहाँ पे देखो गेट डिराइव्ड स्टेट के अंदर देखो स्टेट अपडेट हो गई, और उसके बाद देखो शुड कंपोनेंट चला, और देखो इसके अंदर भी स्टेट अपडेट हो गई, लेकिन रेंडर मेथड नहीं चला। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे रिटर्न फॉल्स करवा दिया था, और जब री रेंडर नहीं हुआ तो यहाँ पे देखो यहाँ पे आदिल से कुमार भी नहीं हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है समझने वाला। इस लाइफ साइकिल को अगर आप नहीं समझोगे आप कभी भी react ऐप के साथ काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिटर्न फॉल्स करोगे तो आपका ये रेंडर मेथड नहीं चलेगा, सही है। तो मैं फिलहाल इसको क्या करता हूँ, रिटर्न ट्रू कर देता हूँ, सही है। इसको सेव करते हैं, ठीक है। तो मतलब ये जो शुड कंपोनेंट अपडेट है ना, इसमें आप ऐसी लॉजिक लगा सकते हो या ऐसा काम कर सकते हो जिसके बाद आप ये डिसाइड करोगे कि आपको री रेंडर करवाना है या नहीं करवाना। री रेंडर करवाना है तो रिटर्न ट्रू, री रेंडर नहीं करवाना तो रिटर्न फॉल्स। क्योंकि मैंने क्या बताया, अक्सर ऐसा होता है कि हम चाहते हैं कि भाई हमारी स्टेट या प्रॉप्स तो अपडेट हो जाएं, लेकिन हमारा कंपोनेंट का जो आउटपुट है वो चेंज ना हो, तो उस केस में हम ये वाले मेथड का यूज करते हैं। अब आगे आ जाओ, ठीक है। आप देखो ये सेकंड मेथड था ऑर्डर में, अब जो नेक्स्ट मेथड है वो है रेंडर। भाई देखो इससे तो हम सब वाकिफ़ हैं, ये भी हम, ये हमने माउंटिंग में भी डिस्कस किया था और इसको हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है जब हमने अपने react ऐप में काम करना शुरू किया था, जब हमने जे एस एक्स को पढ़ा था तब भी इस मेथड को हमने डिस्कस किया था। लेकिन यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं, इनको आप देखते जाओ। मैंने आपको बताया था render is the only required necessary method in the class component, so all other methods are optional. मतलब आपके क्लास कंपोनेंट में ये रेंडर मेथड रिक्वायर्ड होता है, लाजमी होता है। तभी जब हम शॉर्टकट आर सी सी को यूज करके अपना क्लास कंपोनेंट बनाते हैं तो रेंडर मेथड उसमें लाजमी आता है। इसका मतलब बाकी के जो सारे मेथड्स हैं वो ऑप्शनल हैं, वो according to the needs use किए जाते हैं। फिर देखो second point, in this method we can read props and state and return J S X. मतलब इसी मेथड के अंदर जो भी हमारे प्रॉप्स और स्टेट आ रहे होते हैं हम उन्हें रेंडर करवाते हैं, डिस्प्ले करवाते हैं और वो हमें जे एस एक्स रिटर्न करता है। जे एस एक्स का कंप्लीट टॉपिक हम कवर कर चुके हैं, तो अगर किसी ने जे एस एक्स की वीडियो नहीं देखी तो हमारी इसी प्लेलिस्ट के अंदर से देख सकता है। फिर देखो third point, in this method we can not change the state और interact with the DOM और मेक एजेक्स कॉल्स। अब देखो थर्ड पॉइंट के अंदर रेंडर की कुछ लिमिटेशंस बता रहा है। क्या कह रहा है कि इस मेथड के अंदर हम स्टेट को चेंज नहीं कर सकते, मतलब सेट स्टेट वाला मेथड हम यहाँ भी यूज नहीं कर सकते। फिर हम डॉम के साथ, मतलब एक्चुअल डॉम के साथ जो इंटरेक्शन है वो भी नहीं कर सकते, और हम एजेक्स कॉल्स वगैरह का काम भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सारा काम हम कहाँ कर सकते हैं वो भी अभी मैं आपको बताता हूँ। फिर देखो चौथा point, children components life cycle methods are also executed. देखो इस केस में भी आपके जो चिल्ड्रन कंपोनेंट्स होते हैं ना, मतलब अगर आपने अपने कंपोनेंट के अंदर कोई चाइल्ड कंपोनेंट कॉल किया हुआ है तो जाहिर बात है चाइल्ड कंपोनेंट के भी तो लाइफ साइकिल मेथड्स होंगे ना। तो मतलब जब आप अपडेट करोगे तो जो आपका पेरेंट कंपोनेंट है उसके भी लाइफ साइकिल वाले मेथड्स चलेंगे और जो चाइल्ड कंपोनेंट है उसके भी लाइफ साइकिल वाले मेथड्स चलेंगे। ये भी हमने माउंटिंग फेज के अंदर कवर कर लिया था कि ये चिल्ड्रन कंपोनेंट्स का क्या कॉन्सेप्ट है, ये हमने माउंटिंग फेज के अंदर कवर कर लिया था। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो रेंडर का सिंटैक्स बहुत ज़्यादा सिंपल, ये तो हमने बहुत दफ़ा देखा हुआ है कि पहले रेंडर आता है, फिर उसके अंदर रिटर्न आता है, और रिटर्न के अंदर आप कोई सिंगल एलिमेंट डिस्प्ले कराते हो या फिर आप फ्रेगमेंट्स यूज़ करते हो, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट सारा हमने देख लिया था, ठीक है। तो इसकी तो जस्ट थ्योरी थी। अब आते हैं अपने चौथे मेथड की तरफ जिसका नाम है गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट। भाई देखो गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट, भाई देखो ये भी नाम से ही जाहिर है कि अपडेट करने से पहले आपने स्नैपशॉट लेना है। स्नैपशॉट मतलब कुछ कैप्चर करना है। कब कैप्चर करना है? अपडेट करने से पहले पहले, बिफोर। स्नैपशॉट लेते हो ना अपने मोबाइल में, जिस तरह से स्क्रीनशॉट लेते हो, लड़की ने आपको I love you बोल दिया, ठक से आपने क्या किया, स्क्रीनशॉट लेके रख लिया, उसको देख देख के खुश होते रहते हो। मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट का क्या मतलब है कि भाई अपडेट होने से पहले पहले आप कुछ स्नैपशॉट गेट करते हो, मतलब कुछ इंफॉर्मेशन गेट करते हो। कहां से गेट करने की बात कर रहा है? हमारे डॉम से, एक्चुअल डॉम से कुछ इंफॉर्मेशन गेट करने की बात कर रहा है। तो यहां पे देखो पहला पॉइंट देखो क्या कह रहा है, this method is called right before the virtual DOM is about to make changes to the actual DOM before DOM is updated. मतलब देखो ये क्या कह रहा है, this method is called right before the virtual DOM is about to make changes to the actual DOM. मतलब ये मेथड कब चलता है? ठीक उससे पहले चलता है जब आपका वर्चुअल डॉम चेंजेस अप्लाई करने वाला होता है आपके एक्चुअल डॉम में, मतलब बिफोर डॉम इज अपडेटेड। मतलब जैसे ही आपका एक्चुअल डॉम अपडेट होगा उससे ठीक पहले आपके पास ये वाला मेथड कॉल हो जाएगा, ठीक है। अब इस मेथड का मकसद क्या है, यहाँ पे देखो second point, it allows our components to capture the current values or some information from the DOM. For example, scroll position before it is potentially changed. भाई देखो इस पॉइंट को समझाने से पहले मैं आपको एक चीज समझाता हूं। भाई देखो हम React JS को क्यों यूज करते हैं? सिंगल पेज एप्लीकेशन बनाने के लिए, मतलब ऐसी वेब एप्लीकेशन जिसमें सिर्फ सिंगल पेज होता है। तो भाई देखो अक्सर ऐसा होता है ना कि आप अपने उस वेब पेज में स्क्रॉल करके नीचे आ जाते हो, स्क्रॉल करके आप नीचे आ गए और वहां पे अगर आपने किसी बटन पे क्लिक किया तो अगर आप स्क्रॉल पोजीशन की इंफॉर्मेशन मेंटेन नहीं करते ना तो क्या होता है, बटन क्लिक करने के बाद जैसे ही आपका पेज रीलोड होगा या री रेंडर होगा तो उस केस में क्या होता है, आपका जो स्क्रॉल पोजीशन है वो दोबारा टॉप पे चली जाती है। तो उस केस में हम इस मेथड को यूज कर सकते हैं कि भाई मैं चाह रहा हूं कि अगर मैं स्क्रॉल करके नीचे आया और मैंने किसी बटन पे क्लिक किया तो अब जहां पे मैंने बटन पे क्लिक किया है ना उस वक्त स्क्रॉल की पोजीशन क्या थी। स्क्रॉल पोजीशन मतलब वो जो राइट साइड पे स्क्रॉल बार होती है ना उसकी क्या पोजीशन थी, आपने उसको कैप्चर किया, ठीक है, और उसकी पोजीशन फॉर एग्जांपल आपने क्या कर दी, रिटर्न कर दी इस मेथड के थ्रू, ताकि जब अपडेट हो जाएगा मतलब री रेंडर हो जाएगा तो आपका स्क्रॉल वहीं पे रहे जहां पे आपने बटन पे क्लिक किया था, ठीक है। तो ये इस मेथड की थोड़ी सी टेक्निकलिटी है जो मैंने आपको बताई, मतलब इसलिए ये मेथड यूज किया जाता है। भाई देखो ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया ये मैं आपको प्रैक्टिकली तो करके नहीं दिखा सकता क्योंकि हम कोई react ऐप अभी बना नहीं रहे, लेकिन कॉन्सेप्ट याद रखना इसका कि भाई अगर इस तरह का कोई भी सिचुएशन आपके पास आती है तो ये वाला मेथड आपके पास मौजूद है। फिर देखो third point, this method will return और रिटर्न अ वैल्यू। मतलब देखो या तो ये मेथड नल रिटर्न करेगा या ये आपको कोई वैल्यू रिटर्न करेगा। जिस तरह मैंने क्या बताया, स्क्रॉल पोजीशन क्या है, उसकी क्या वैल्यू है, वो रिटर्न करवा सकते हो, या अगर इस तरह का कोई काम नहीं करना तो आप नल रिटर्न करवा सकते हो। तो बाय डिफॉल्ट समझ जाओ कि इसमें क्या रिटर्न होता है, नल रिटर्न होता है। अब यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे देखो बहुत ही ज्यादा important point, any return value by this function will be passed as third parameter to our last function component did update. मतलब भाई देखो ये जो मेथड है ना, ये जो भी वैल्यू आपको रिटर्न करेगा, क्योंकि मैंने क्या बताया, या तो ये कोई वैल्यू रिटर्न करेगा या नल रिटर्न करेगा। यहाँ पे कह रहा है अगर ये फंक्शन कोई वैल्यू रिटर्न करता है तो वो रिटर्न वैल्यू कहाँ पे जाएगी, ये वाला जो मेथड है ना कंपोनेंट did update, उसके थर्ड पैरामीटर के अंदर जाके स्टोर होगी। इसका मतलब समझ जाओ कि ये वाला जो मेथड है इसके अंदर तीन पैरामीटर्स होंगे, तो जो तीसरा पैरामीटर होगा ना इस मेथड के अंदर, उसके अंदर कौन सी वैल्यू रिसीव होगी जो हमें इस मेथड ने रिटर्न की है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपने याद रखना है। इसका मतलब समझे आप, इसका मतलब ये है कि ये वाला जो मेथड है ना गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट, ये वाला और कंपोनेंट did update, ये एक तरह से बाइंड हुए हुए हैं, जुड़े हुए हैं, क्योंकि इसकी जो रिटर्न वैल्यू है वो इस मेथड के थर्ड पैरामीटर में जाके स्टोर होगी, तो बाइंड हुए हुए हैं ना। फिर यहाँ पे देखो this is also rarely used method according to React documentation. भाई देखो React डॉक्यूमेंटेशन के अंदर ये भी लिखा हुआ है कि ये जो मेथड है ना ये भी रेयरली यूज्ड होता है, मतलब बहुत कम यूज किया जाता है, लेकिन आपको नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पे देखो अगर मैं इसका सिंटैक्स आपको बताऊं तो ये देखो ये इसका सिंटैक्स है, गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट। और अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे जो दो पैरामीटर्स है ना उसका मतलब है यहाँ पे देखो प्रीवियस प्रॉप्स और प्रीवियस स्टेट। अब देखो ये प्रीव का क्या मतलब है भाई, पहले नेक्स्ट लिखा हुआ था, अब यहाँ पे प्रीवियस लिखा हुआ है। भाई देखो प्रीवियस का मतलब है अपडेट होने से पहले, मतलब इन पैरामीटर्स में वो वैल्यूज स्टोर होती हैं, वो प्रॉप्स और स्टेट स्टोर होते हैं जो अपडेट होने से पहले होते हैं। इसका मतलब मैंने आदिल को अपडेट किया था किससे, कुमार से, तो जब मैंने आदिल को अपडेट कर दिया कुमार में, लेकिन यहाँ पे फिर भी आदिल ही स्टोर होगा, कुमार स्टोर नहीं होगा। तो ये कॉन्सेप्ट है प्रीवियस स्टेट का, आपने याद रखना है, ठीक है। तो देखो अब इस मेथड को मैं लिखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ, तो देखो यहाँ पे आओ, यहाँ पे मैं मेथड बनाता हूँ गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट, ठीक है, ये आ गया हमारे पास, सही है। और इसके अंदर जो मैं पैरामीटर्स बनाऊंगा वो पहला होगा प्रीव प्रॉप्स, प्रीवियस प्रॉप्स, और फिर आएगा प्रीवियस स्टेट, ठीक हो गया। और इसको भी हम ट्रैक कर लेते हैं, सी एल जी लिख के एंटर करते हैं, और यहाँ पे मैं इसको कहता हूँ कि भाई ये वाला मेथड कॉल हो गया है, ठीक है।
This method called, और उसके बाद यहाँ पे देखो C L G, C L G लिख के मैं यहाँ पे प्रीवियस प्रॉप्स को पहले यहाँ पे डिस्प्ले करवाता हूँ और फिर यहाँ पे आके मैं इसको कॉपी करके नीचे पेस्ट करता हूँ और फिर मैं यहाँ पे प्रीवियस स्टेट को यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग के अंदर लिख लेता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मैं क्या काम करता हूँ, मैंने क्या बताया था, या तो ये मेथड नल रिटर्न करेगा या कोई वैल्यू रिटर्न करेगा। तो फॉर एग्जांपल सपोज करो मैं यहाँ पे एक वैल्यू रिटर्न करवा देता हूँ, ठीक है, एक स्ट्रिंग वैल्यू रिटर्न करवा देता हूँ हेलो, ठीक है। क्या रिटर्न करवा दिया, स्ट्रिंग वैल्यू हेलो। तो देखो अभी अगर मैं इसको सेव करूँ, अपने ब्राउजर पे आता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखो जैसे ही मैं सेव करके ब्राउजर पे आया तो कंसोल पे देखो एक एरर दे रहा है और एरर बड़ा इंटरेस्टिंग है, गौर से देखो। Get snapshot before update method should be used with component did update. देख रहे हो, मतलब यहाँ पे कह रहा है कि इस मेथड को अगर आपने यूज करना है तो आपने ये वाला मेथड भी लाजमी यूज करना पड़ेगा, क्योंकि समझ लो कि ये दोनों भाई भाई हैं और ये कहता है कि भाई जब मेरा एक भाई काम नहीं करेगा तो मैं भी नहीं करूंगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये वाला मेथड भी लिखना पड़ेगा। तो ये वाला मेथड लिखने के लिए सबसे पहले इस मेथड को हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो अब यहाँ पे आगे आ जाओ, जो हमारा नेक्स्ट मेथड है वो है कंपोनेंट did update, ठीक है। तो पहले इसको समझो, देखो क्या कह रहा है, this method invoked right after updating occurs. इसका मतलब ये कह रहा है कि ये वाला मेथड कब चलता है, जब हमारा कंपोनेंट अपडेट हो जाता है उसके बाद आपके पास, मतलब राइट आफ्टर, उसके बाद आपके पास ये वाला मेथड चलता है। कब, जब आपका कंपोनेंट अपडेट हो जाता है। फिर देखो second point, this method is not called for the initial render. Initial render मतलब जब भी आप फर्स्ट टाइम अपना कंपोनेंट रेंडर करते हो ना, तो तब ये मेथड नहीं चलता। ये मेथड कब चलता है, जब आप अपडेट करते हो अपना कंपोनेंट उसके बाद चलता है और सिर्फ एक दफा चलता है। ये भी याद रखना, ये मेथड सिर्फ एक दफा चलता है। अब देखो third point, this method is called after the render is completed in the re render cycles. मतलब देखो ये क्या कह रहा है, ये मेथड कब चलता है, रेंडर मेथड के बाद। मतलब जब रेंडर मेथड अपना काम कंप्लीट कर लेता है, अपने री रेंडर वाले साइकिल्स कंप्लीट कर लेता है, उसके बाद ये वाला मेथड चलता है। फिर देखो next point, this method is guaranteed to called only once in a life cycle. देखो भाई बात जो मैंने अभी आपको बताई कि भाई ये मेथड सिर्फ एक दफा चलता है। कितनी दफा चलता है, एक दफा चलता है आपके पूरे लाइफ साइकिल में। तो ये भी इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है कि भाई ऐसा कौन सा मेथड है बताओ जो कि सिर्फ एक दफा कॉल होता है आपके react life cycle of component के अंदर, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो, you can make Ajax calls in this method. अब देखो वही पॉइंट आ गया कि भाई अगर आपको डॉम से इंटरेक्शन करना है, एजेक्स कॉल्स का काम करना है, एचटीटीपी रिक्वेस्ट का काम करना है, तो वो काम आप यहाँ पे इस मेथड के अंदर कर सकते हो। तो भाई देखो ऑटोमेटिकली इस मेथड की इंपॉर्टेंस इंक्रीज हो गई, इसलिए ये मेथड मोस्टली यूज किया जाता है, ये वाला और रेंडर वाला। फिर आगे आ जाओ, This method will not be called if should component update return false. अब देखो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भाई ये वाला जो मेथड है ना, कौन सा, शुड कंपोनेंट अपडेट, अगर ये फॉल्स रिटर्न करता है तो ना तो रेंडर मेथड चलेगा और ना ही ये वाला मेथड चलेगा कंपोनेंट डिड अपडेट। मतलब देखो ये वाला जो मेथड है ना, अगर ये रिटर्न फॉल्स करता है तो ये दो मेथड्स का रास्ता रोक देता है, एक तो रेंडर मेथड और दूसरा कंपोनेंट डिड अपडेट। मतलब अगर ये मेथड फॉल्स रिटर्न करेगा तो ना तो रेंडर मेथड चलेगा और ना ही कंपोनेंट डिड अपडेट चलेगा। ये अभी मैं आपको करके दिखाता हूं, सही है। अब आगे आ जाओ, अब देखो इसका सिंटैक्स, कंपोनेंट डिड अपडेट लिखना है और देखो मैंने बताया था इसके अंदर तीन पैरामीटर्स आएंगे, प्रीवियस प्रॉप्स, प्रीवियस स्टेट और स्नैपशॉट, ठीक है। तो अब मैं इसको लिखता हूं, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ अपने रेंडर से पहले क्या लिखता हूँ मैं, यहाँ पे कंपोनेंट शॉर्ट में लिखना है कंपोनेंट डिड अपडेट, ठीक है, ये आ गया। और इसके अंदर तीन पैरामीटर्स आएंगे, वो हम तीन पैरामीटर बना लेते हैं। मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, प्रीवियस प्रॉप्स का पैरामीटर यहाँ से कॉपी कर लिया और इसका नाम मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। और फिर तीसरा पैरामीटर क्या था, स्नैपशॉट। और भाई देखो मैंने आपको बताया था स्नैपशॉट मतलब इस पैरामीटर में कौन सी वैल्यू स्टोर होगी जो हमें इस मेथड से रिटर्न होगी। और देखो इस मेथड के अंदर हमें क्या रिटर्न हो रहा है, हेलो। इसका मतलब हेलो कहाँ पे जाके स्टोर होगा, स्नैपशॉट वाले पैरामीटर में स्टोर होगा। तो भाई देखो इसके अंदर कुछ कंसोल डॉट लॉग करवा लेते हैं, सी एल जी, और इसके अंदर मैं यहाँ पे कह देता हूँ कि भाई ये वाला मेथड कॉल हुआ, इसका नाम कॉपी पेस्ट करते हैं और उसके आगे हम कुछ भी नहीं करते, कॉल लगा लेते हैं। फिर दोबारा C L G, C L G के अंदर मैं यहाँ पे सबसे पहले प्रीवियस प्रॉप्स, बल्कि यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, प्रीवियस प्रॉप्स यहाँ पे मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और फिर यहाँ पे सी एल जी लिख के ये जो स्नैपशॉट था, ठीक है, उसको भी मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करवा लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। और इस मेथड में रिटर्न वगैरह कराने की ज़रूरत नहीं है हमें, सही है। तो यहाँ पे देखो इसको सेव करता हूँ, ठीक है, और अब इसका रिजल्ट आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अपने कंसोल को मैं एक दफ़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अभी देखो मैं चेंज स्टेट के बटन पे क्लिक करता हूँ तो देखो आदिल से क्या हो गया, कुमार हो गया। और अब यहाँ पे देखो जैसे ही बटन क्लिक हुआ, देखो गेट डिराइव स्टेट चला और यहाँ पे देखो अपडेटेड वैल्यू दिखा रहा है कुमार, और फिर शुड कंपोनेंट अपडेट चला, यहाँ पे भी देखो अपडेटेड वैल्यू चला रहा है। उसके बाद रेंडर चला और अब देखो अब जब गेट स्नैपशॉट बिफोर अपडेट चला तो यहाँ पे देखो अब ये कुमार नहीं दिखा रहा, ये आदिल ही दिखा रहा है जो कि प्रीवियस स्टेट थी। और फिर यहाँ पे देखो कंपोनेंट डिड अपडेट चला और यहाँ पे देखो ये भी आपके पास प्रीवियस स्टेट दिखा रहा है। और फिर यहाँ पे देखो गेट स्नैपशॉट ने जो वैल्यू रिटर्न की थी जो कंपोनेंट डिड अपडेट के थर्ड पैरामीटर में स्टोर हुई थी वो क्या थी, हेलो। और यहाँ पे देखो सबसे लास्ट में क्या प्रिंट हो रहा है, हेलो। सही है, क्लियर हुआ। और मैंने आपको क्या बताया था कि भाई अगर ये वाला मेथड कौन सा शुड कंपोनेंट अपडेट, अगर ये फॉल्स रिटर्न करेगा तो ना तो आपका रेंडर चलेगा और ना ही आपका ये कंपोनेंट डिड अपडेट चलेगा। अब मैं इसका आपको डेमो दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखो ऊपर आते हैं, ये देखो ये रहा शुड कंपोनेंट अपडेट। अगर मैं यहाँ पे फॉल्स रिटर्न कर दूं, फॉल्स रिटर्न कर दिया, सेव करता हूँ, ब्राउजर पे आओ, कंसोल को अपना रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, देखो अभी बटन पे क्लिक नहीं हुआ, मैं बटन पे क्लिक करता हूँ। देखो जैसी बटन पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो कुमार नहीं हुआ, देख रहे हो आदिल है। क्यों ऐसा नहीं हुआ? यहाँ पे देखो बटन क्लिक चला, उसके बाद get derived state from props चला, और यहाँ पे देखो आदिल से कुमार हो गया। शुड कंपोनेंट अपडेट चला, यहाँ पे भी आदिल से कुमार हो गया। लेकिन अब देखो ना रेंडर चल रहा है ना कंपोनेंट डिड अपडेट चल रहा है। समझ में आया? तो देखो रेंडर नहीं चल रहा, तो देखो आदिल से यहाँ पे कुमार भी नहीं हुआ। तो भाई देखो ये वर्किंग समझ में आनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर यही काम हो रहा है, मतलब जो समझने वाला काम है वो यही है जो मैंने आपको बताया। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? तो भाई अब हमारे पास ये updating phase in react life cycle complete हो चुका है। भाई देखो ईमानदारी से बताना, अगर आपको ये लेक्चर समझ में आया है, ठीक है, तो देखो वीडियो को लाइक भी करके जाना, एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि मैं जो भी छोटी सी मेहनत आप लोगों के लिए करता हूँ, ठीक है, तो जब आप इस तरह से थोड़ा सा मुझे रिटर्न करोगे तो मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा और और ज़्यादा अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स आपके लिए लेकर आऊँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ठीक है, तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। मुझे अपनी दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।